राधे राधे एवरीवन, जन्माष्टमी पर लड्डू गोपाल जी को धनिया पंजीरी का भोग ज़रूर लगाया जाता है। सभी घरों में ये बनता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको ये दिखाने वाली हूँ कि मैं धनिया पंजीरी कैसे बनाती हूँ बहुत ही सरल विधि से। दो से तीन मिनट में ये रेसिपी तैयार हो जाती है। सच मानिए लड्डू गोपाल जी को ये छप्पन भोग के बराबर प्रिय है। तो आप कुछ बनाएं ना बनाएं जन्माष्टमी पर, धनिया पंजीरी का भोग आप लड्डू गोपाल जी को ज़रूर लगाएँ। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ले ली है और कढ़ाई को गैस पे रख देंगे, गैस ऑन कर लेते हैं और उसके अंदर हम डालते हैं दो चम्मच देसी घी। गाय का हो तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो जो भी देसी घी आप घर में यूज़ करते हो वो आप ले सकते हैं। और फिर इसमें डाल जाते हैं खूब सारे ड्राई फ्रूट्स। तो ड्राई फ्रूट आप अपनी पसंद के ले सकते हैं। मैंने काजू बादाम लिए हैं, आप चाहे तो इन्हें थोड़ा सा टुकड़ों में भी कर सकते हैं, काट भी सकते हैं और इन्हें थोड़ा सा दरदरा करके भी ऐसे भून सकते हैं। उसके बाद में हम यहाँ पे डालते हैं थोड़े किशमिश और गोला। इनको गोल्डन ब्राउन कर लेंगे और उसके बाद में किसी प्लेट में इन्हें निकाल लेंगे। जब ये अच्छे से भुन जाएं, प्यारी सी सौंधी सी खुशबू आने लगेगी, साइड में रख देंगे। वापस से उसी कढ़ाई के अंदर हम दो चम्मच ऐसे देसी घी फिर से डालेंगे और उसके अंदर डाला जाता है, देखिए घर का पिसा हुआ लें आप धनिया, घर का पिसा हुआ लें, मार्केट वाला ना लें। पिसा हुआ धनिया हम इसमें ऐड कर देंगे और अपने अकॉर्डिंग आप चाहें तो ज़्यादा भी बना सकते हैं, जितनी बना रहे हैं उतना आप धनिया लें। मैं थोड़ी सी बना रही हूँ तो थोड़ा सा ये धनिया मैंने वन फोर्थ कटोरी लिया है, उसे भी हम भून लेंगे। प्यारी सी खुशबू आने लग जाती है। गैस बंद कर देंगे। जब वो ठंडा हो जाएगा उसके अंदर थोड़ी सी देखिए हम यहाँ पर पिसी हुई चीनी या बूरा ऐड करेंगे और ड्राई फ्रूट जो हमने अलग रखे थे भून करके वापस से उसमें उसे डाल देंगे और अच्छे से हम इसे मिला लेंगे। बस इस तरीके से हमारी दो से तीन मिनट में इस ये धनिया पंजीरी तैयार हो जाती है। जब घर में नए बालक का जन्म होता है ना तो ये धनिया पंजीरी ज़रूर बनती है। और वैसे तो हमारे लड्डू गोपाल जी का जन्म होता है जन्माष्टमी पर तो रात में बारह बजे, आप इसे दिन में बनाएं और रात में बारह बजे के बाद जब जन्म हो जाता है लड्डू गोपाल जी का, तब इस धनिया पंजीरी का भोग आप भगवान जी को ज़रूर लगाएं। इस धनिया पंजीरी को जल में डाल करके ही चंद्रमा को अर्घ्य दिया जाता है। आप इसमें देखिए कहीं कहीं पर अजवाइन भी ऐड की जाती है, सौंठ भी ऐड की जाती है इसके अंदर, वो भी आप डाल सकते हैं। तुलसी दल ज़रूर डालें इसके ऊपर, तब आप उसके बाद भगवान को इसका भोग लगाएं। और इसको खा कर के ही व्रत खोला जाता है, धनिया पंजीरी खा कर के ही जन्माष्टमी का व्रत खोला जाता है। तो आने वाले त्यौहार पर आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। जन्माष्टमी पूजन से संबंधित बहुत सारे वीडियो चैनल पे आ चुके हैं, आप उन वीडियोज़ को भी ज़रूर देख लें। राधे राधे।